हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे uprise-D3 60k capsule के बारे में। इस कैप्सूल का use विटामिन D की कमी और ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज में किया जाता है। ये बॉडी को कैल्शियम Absorbed करने में हेल्प करता है, जो मजबूत और हेल्दी हड्डियों को बनाए रखने में इम्पोर्टेंट है। यह तब use किया जाता है जब आपके डाइट में इनफ विटामिन D नहीं होता है। आइए जानते हैं कि विटामिन D डिफिशियंसी के इलाज में कैसे काम करती है। नॉर्मली आपका बॉडी सन के प्रकाश से विटामिन D बनाता है, लेकिन अगर आपके पास इनफ विटामिन D नहीं है तो यह मेडिसिन सप्लीमेंट के रूप में प्रिस्क्राइब की जाती है। इसे रेगुलरली से लेना इम्पोर्टेंट है ताकि इसके बेनिफिट मिल सके। आप इसे काम करते हुए फील नहीं कर सकते, लेकिन इसे लेना जारी रखें ताकि आपकी हड्डियों की सेफ्टी हो सके। इसके अलावा यह आपकी इम्यूनिटी को बढ़ा सकता है और डिफरेंट इन्फेक्शन के खिलाफ बॉडी के रेजिस्टेंस को बढ़ा सकता है। आइए जानते हैं कि ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज में कैसे काम करता है। ऑस्टियोपोरोसिस एक नॉर्मल कंडीशन है जो हड्डियों को कमजोर और आसानी से टूटने योग्य बना देती है। यह अक्सर मेनोपॉज के बाद महिलाओं में होती है। विटामिन D कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन के लिए इम्पोर्टेंट है और आपके बॉडी में कैल्शियम और फॉस्फेट की क्वांटिटी को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। यदि आपके पास इनफ कैल्शियम नहीं है तो यह आपकी हड्डियों को नुकसान पहुंचा सकता है। यह आपकी हड्डियों को मजबूत और हेल्दी रखने में हेल्प करेगा और उन्हें कमजोर और टूटने की पॉसिबिलिटी को कम करेगा। अब बात करते हैं इसे कैसे use करना चाहिए। इस कैप्सूल को डॉक्टर के एडवाइस के अकॉर्डिंग लिया जाना चाहिए। इसे खाने के साथ या खाने के बाद लेना सबसे अच्छा होता है, क्योंकि इससे आपके बॉडी को Absorbed करने में हेल्प मिलती है और इसे रेगुलरली से लेना चाहिए ताकि इसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। यदि आप इसका use ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज के लिए कर रहे हो तो आपको अदर दवाएं भी प्रिस्क्राइब की जाएंगी। अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इस कैप्सूल से कुछ ही साइड इफेक्ट होते हैं और वे नॉर्मल नहीं हैं। यदि आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में लेते हैं तो आपको कमजोरी, मसल्स में दर्द या फिर मुंह में मेटल टेस्ट हो सकता है। यदि आप कोई भी साइड इफेक्ट फील करते हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। डॉक्टर आपके सिम्टम्स को कम करने या उनका इलाज करने में हेल्प कर सकते हैं। इस मेडिसिन को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं यदि आपके ब्लड में कैल्शियम का लेवल हाई है या यदि आपको कोई हार्ट, किडनी या लीवर की डिजीज है। कुछ अदर दवाएं विटामिन D थ्री के अब्जॉर्प्शन को कम कर सकती हैं, इसलिए अपने डॉक्टर को अपने सभी दवाओं के बारे में बताएं ताकि यह इंश्योर हो सके कि ये आपके लिए सेफ है। अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसकी बारह कैप्सूल की एक स्ट्रिप आपको साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास में मिलेगी। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.